ओम शांति। पतित पावन गॉड फादर, बेहद का बाप, संगम युग पर रूहानी टीचर बन हम गॉडली स्टूडेंट्स को ऊंचे से ऊंची पढ़ाई पढ़ाने के लिए आते हैं। आज की बाबा की सारी ही मुरली लौकिक और अलौकिक पढ़ाई में क्या अंतर है और इस अलौकिक पढ़ाई को पढ़कर हम कैसे ऊंचे पद की प्राप्ति कर सकते हैं, उस विषय पर बाबा ने हमें समझानी दी। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 28 दिसंबर 2022 के बाबा के महावाक्यों को। रूहानी गवर्नमेंट का इजाफा किन बच्चों को मिलता है? जो सर्विस का सबूत निकालते, जो बहुतों को आप समान बनाने की मेहनत करते। रूहानी पढ़ाई के विषय में बाबा ने क्या समझाया? ये बेहद की ऊंची पढ़ाई है, ये पढ़ाई है नई दुनिया के लिए। हम बेहद के बाप से ये पढ़ाई पढ़ते हैं। हम पतित पावन गॉडफादर के स्टूडेंट हैं। ये पारलौकिक पढ़ाई है परलोक के लिए। यहाँ एक क्लास में हर प्रकार की पढ़ाई होती है। पढ़ाई को कभी भूलना नहीं चाहिए और ही खुशी रहनी चाहिए। जितना अच्छी रीति पढ़ेंगे उतनी प्रारब्ध 21 जन्मों के लिए जमा होगी। हम अपनी पढ़ाई अनुसार बाबुल के पास जाएंगे, फिर जाकर नई दुनिया में पद पाएंगे। समझाने के लिए स्लाइड्स में क्या लिखवाना है? परमपिता परमात्मा से तुम्हारा क्या संबंध है, उनसे क्या वर्षा मिलता है? त्रिमूर्ति ब्रह्मा द्वारा हमको यह सूर्यवंशी पद मिलता है। शिव बाबा संगम युग में आकर क्या क्या करते हैं? नॉलेज देते, सबको जगाते, वापस ले जाते, आप समान बनाते, रूहानी बातें समझाते, पतितों को पावन बनाते, विनाश और स्थापना करते, सभी शास्त्रों का सार समझाते, बच्चों के द्वारा वैकुंठ का द्वार खोलते, जो ड्रामा में नोंद है उसका साक्षात्कार कराते। Aaj ki Murli के अनुसार कंट्रास्ट की बातें इस प्रकार हैं। शरीर है जड़, आत्मा है चैतन्य। कब्रिस्तान बड़ा है, परिस्थान छोटा होगा। ये है पारलौकिक पढ़ाई, वह है लौकिक। बेहद की पढ़ाई बहुत ऊंची है, बाकी सब है पाई पैसे की। योग बल से हम अपने विकर्म विनाश करते, ज्ञान बल से हम ऊंच बनते। क्या होने से क्या होता है? ज्ञान बल से हम ऊंच बनते, गफलत करने से बहुत पछताएंगे, आप समान बनाने से ऊंच पद पाते।
योग बल से हम अपने विकर्म विनाश करते, ज्ञान नदियों द्वारा ज्ञान स्नान करने से सदगति होती, मामेकम याद करने से मुक्ति जीवन मुक्ति को पाते, शिव बाबा को याद करने से स्वर्ग का मालिक बनते। हम नरकवासी से स्वर्गवासी बन रहे हैं, ये घड़ी घड़ी याद पड़ने से हमारे दिमाग में खुशी चढ़ती। संगम युग पर हम बच्चे क्या करते हैं? पावन दुनिया बनाते, स्वर्ग का रास्ता बताते, नई दुनिया के लिए ऊंची पढ़ाई पढ़ते, पंडा बन सबको शांति धाम ले जाते, श्रीमत पर पांच विकारों रूपी माया रावण से लड़ते। संगम युग पर हम बच्चे क्या बनते हैं? पूज्य, स्वदर्शन चक्रधारी, बाबा जैसे नॉलेजफुल, नरकवासी से स्वर्गवासी, भविष्य 21 जन्मों के लिए स्वर्ग का मालिक। हमें किन बातों को धारणा में लाना है? सब पर रहम करना है, गफलत नहीं करनी है, पढ़ाई का कदर रखना है, पावन बनना और बनाना है, बुद्धि में स्वदर्शन चक्र फिराना है, ज्ञान और योग बल जमा करना है, बाबा से कृपा आदि नहीं मांगनी है। श्रीमत पर दैवी गुण धारण करने हैं, अशरीरी बनने का अभ्यास करना है, महादानी बनना है, शंख ध्वनि करनी है, फालतू बातों में टाइम वेस्ट नहीं करना है, आप समान बनाने की सेवा ज़रूर करनी है, एक बाप के साथ दिल लगानी है, किसी देहधारी से नहीं, बहुत मीठा बोलना है, मुख से कड़वे बोल नहीं निकालने हैं। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। आज बाबा ने हम बच्चों को इस रूहानी पढ़ाई पर जोर देने के लिए अटेंशन खिंचवाया। ये पढ़ाई हमें सिखाती है कि हम बच्चों को देवता बनने के लिए दैवी गुणों की धारणा करनी है। और आज का दिव्य गुण, मुख्य गुण बाबा ने हमें कहा, मधुरता को अपने जीवन में अवश्य अपनाना है। ओम शांति।